ये हिंदी का मॉडल पेपर है जो कि क्लास टेंथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे आपका हाफ ईयरली एग्जाम हो, चाहे आपका बोर्ड एग्जाम हो, आपका एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा। बच्चे बहुत कन्फ्यूज रहते हैं हिंदी में क्या पढ़ें, कौन से टॉपिक पढ़ें, आपका एक भी डाउट नहीं रहेगा। वीडियो के अंत तक जरूर है ना कौन कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं जो बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, हाफ ईयरली एग्जाम में भी आपको मिलेंगे, ठीक है। तो इतना कर लीजिएगा, आपका सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है। जितना मैं आपको बताऊँ उतना कर लीजिएगा कि क्वेश्चन आपका मैच हो जाएगा। मैंने लास्ट जो आपको टॉपिक करवाए थे Hindi, English, science, S T, math सभी के करवाए थे, कैसे आपको पढ़ना है, कुछ सेम है, बिल्कुल भी सिलेबस चेंज नहीं हुआ है, आपको वैसे ही पढ़ना है। एक एक टॉपिक मैंने कवर करवा रखा है, तो प्लीज़ देख लीजिएगा और वीडियो के अंत तक जरूर रहना है। मैं आपको एक एक क्वेश्चन कवर करवाऊंगी डिटेल में, है ना। इस वीडियो को देखने के बाद आपका एक भी डाउट नहीं रहेगा, ओके। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं। स्टार्टिंग में ट्वेंटी मार्क्स के एमसीक्यू पूछे जाएंगे, ओके। उसमें से टेन मार्क्स की ग्रामर आती है और टेन मार्क्स में आपको गद्य और काव्य में से क्वेश्चन के आंसर देने होते हैं, ओके। तो स्टार्टिंग के टेन मार्क्स कवर करने के लिए आपको क्या करना है, जो मैंने गद्य और काव्य में आपको जीवन कर एक आपको ट्रू फॉल्स में से क्वेश्चन पूछ लेगा, ठीक है, रचनाओं में से क्वेश्चन पूछ लेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जीवन परिचय जो मैंने करवाए स्टार्टिंग के आपको तीन तीन जीवन परिचय आपको पढ़ना है, कौन कौन सा भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। इतना कर लीजिएगा, बोर्ड एग्जाम के लिए सफिशियंट है, हाफ ईयरली एग्जाम के लिए भी सफिशियंट है, ठीक है। जो बच्चे कन्फ्यूज हो रहे हैं कि हाफ ईयरली में क्या पढ़ें, वैसे तो पेपर अपलोड है, देख लीजिएगा, और भी आपको दिसंबर में मिल जाएंगे, नवंबर में भी जो होंगे वो भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगी, ठीक है। तो जो ट्रू फॉल्स वाला क्वेश्चन आता है ना, वो आपको ईजिली आ जाएगा। अगर आपने जीवन परिचय किया है, रचनाएं पढ़ी हैं, तो आपको ईजिली मिल जाएगा। तो इसमें ये वाला सही है, ओके। तो फर्स्ट का सी हो जाएगा। इसके लिए आपको रचनाएं आनी चाहिए। मैंने आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवाए हैं रचनाओं के, प्लीज़ देख लीजिएगा, एक भी क्वेश्चन आपका आउट नहीं जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन है, मित्रता निबंध के अनुसार विश्वास पात्र मित्र है। तो अगर आपने गद्य की व्याख्या की होंगी, मैंने ट्रिक से करवा रखा है, तो ईजिली आप इसका आंसर दे लेंगे। तो जीवन की एक औषधि बताया है, ठीक है, मित्रता को। तो ये आंसर आपको ईजिली मिल जाएंगे अगर आपने व्याख्या कर ली, जीवन परिचय कर ली, रचनाएं कर ली, तो ईजिली आप कर लेंगे, ठीक है। अब देखो, जयशंकर प्रसाद की रचना मैं बार बार बोलती हूँ, दो सौ परसेंट पूछी जाती है, चाहे आप नाइन्थ क्लास में हो, चाहे टेंथ में हो, चाहे इलेवेंथ में हो, चाहे ट्वेल्थ में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ओके। कंकाल तितली बहुत अच्छे से मैंने करवाए हैं। ये उपन्यास हैं, किसके हैं? जयशंकर प्रसाद के। चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ये नाटक हैं। यहाँ पे तो कोई विधा पूछ ली, विधा का मतलब होता है कि वो कहानी है कि नाटक है या निबंध है या उपन्यास है, ठीक है। या तो वो रचनाएं डायरेक्ट पूछेगा या फिर विधा करके पूछेगा। विधा से बहुत क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं अब, ठीक है। तो चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त ये क्या है? नाटक हैं। किसके हैं? इन्हीं के हैं, जयशंकर प्रसाद के। इनकी जो कहानी है आंधी है, ठीक है, इंद्रजाल है, ये आपको याद रखनी है। आंसू, लहर, झरना, ये भी इनकी रचना है। तो जयशंकर प्रसाद का अगर आप जीवन परिचय करोगे चैनल से जाके, प्लेस पे आपको मिल जाएगा। तो जो जो मैंने इनकी रचनाएं लिखवाई वो कर लीजिएगा, एक क्वेश्चन आपका डेफिनेटली उसमें से फंस जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी टेंशन मत लिया करो, जितना मैंने करवाया प्लेस पे जाके अभी एक टॉपिक कर लीजिएगा, एक एक क्वेश्चन आपका मैच हो जाएगा। अब ये देखो, आकाशदीप के लेखक हैं, तो इसके भी कौन है? जयशंकर प्रसाद ही हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, okay. Question number six most important है, कई बार रिपीट हुआ है।
रासो ग्रंथों की भाषा है तो डिंगल है, ठीक है, डिंगल पिंगल आपने सुना होगा, बहुत ही फेमस है। आधुनिक युग की मीरा मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये मैंने आपको अच्छे से करवाया, महादेवी वर्मा का जो जीवन परिचय उसमें बहुत अच्छे से करवाया, तो ये महादेवी वर्मा को बोला जाता है आधुनिक युग की Meera. Question number eight most important है, आपको ट्वेल्थ क्लास तक ये क्वेश्चन मिलेगा। तारा सप्तक काव्य के संपादक हैं, वैसे तो अज्ञेय हैं, इनका पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन, बट इसकी डेट भी पूछी जाती है। इसके तीन प्रकाशन हुए थे तारा सप्तक के, प्रकाशन हुए थे। प्रथम हुआ था 1943 में, सेकंड हुआ था 1951 में, थर्ड हुआ था 1959 में। निर्गुण कौन देश को वासी, ये प्रश्न किससे पूछा गया? तो अगर आपने सूरदास जी की व्याख्या की है, स्टार्टिंग के आपको चार चैप्टर ही पढ़ने हैं, कौन कौन से अभी मैं आपको बताऊंगी जब मैं आपको व्याख्या करवाऊंगी तब, ठीक है। तो इसमें गोपियां उद्धव जी से ये क्वेश्चन पूछ रही हैं, तो आप टॉपिक वाइज जब सब कुछ पढ़ेंगे ना तो ईजिली आपको ये एमसीक्यूज मिल जाएंगे, आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं पढ़ना पड़ेगा, है ना। बिहारी, अब जब बिहारी जी का जीवन परिचय आप करेंगे तो आपको ये भी याद हो जाएगा, ये रीत काल के कवि हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार मैंने आपको करवाया, ठीक है। भक्ति काल में सूरदास जी, तुलसीदास जी ये आते हैं। करुण रस और हास्य रस यही आपके सिलेबस में है। तो जिसको पढ़कर दुख हो वो करुण रस होता है, इसका स्थायी भाव पूछा जाता है शोक, और हास्य रस का स्थायी भाव होता है हास। तो आपका चाहे हैप्पी एग्जाम हो चाहे आपका बोर्ड एग्जाम हो, उसमें यही क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे, या तो वो एग्जाम्पल देगा या फिर स्थायी भाव पूछेगा। तो ग्रामर के टॉपिक अपलोड है, आप देख लीजिएगा। अब इसमें देखो ब्रज में बिरही लोग दुख आ रहे, तो इसमें दुख आ रहा है ना, तो ये हो गया करुण रस। ओके, आपको बहुत अच्छे से मैं करवा रही हूँ, इससे आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे। अब अलंकार, कोटि कुल सम वचन तुम्हारा, बहुत अच्छे से मैंने ये भी करवा रखा है। आपको तीन ही अलंकार करने, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा। देखो जिसमें सम आ जाए, सम समान, तो वो होता उपमा। जिसमें जनहु, मनहु, मानो, ये वर्ड आ जाए, आप कहीं नोट डाउन कर लो, तो वो होता उत्प्रेक्षा, ठीक है, ध्यान रखना। और जिसमें ये योजक चिन्ह आ जाता है वो होता है रूपक अलंकार। मैंने ट्रिक से करवाए तीनों अलंकार, तो आप कर लीजिएगा, ठीक है। अब छंद में आपको क्या पढ़ना है, एक तो आपको रोला पढ़ना है, एक आपको सोरठा पढ़ना है, बाकी आपके सिलेबस में नहीं है तो ये तो वैसे ही कट हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका आंसर आप इजीली कर लेंगे, क्या हो जाएगा, रोला, ठीक है। तो चैनल पे जाके आपको टॉपिक ये पढ़ लेना, रोला और सोरठा, कितनी कितनी मात्रा होती हैं, सब कुछ मैंने करवा रखा है, बस इन्हीं दोनों से क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे। ओके, अब देखो उपसर्ग बहुत सिंपल होते हैं। अनंत शब्द में कौन सा उपसर्ग है, तो स्टार्टिंग का जो वर्ड होता है वो उपसर्ग होता है, जो हम लास्ट में लगाते हैं वो प्रत्यय होता है। तो इसमें आधा ना आ रहा है तो ये अन हलंत वाला होगा, ना कि ये वाला, ठीक है। आधा ना आ रहा है ना, तो ध्यान रखना, आधा जब मिले कोई वर्ड तो आपको ये हलंत वाला टिक करना है, ठीक है।
अब समास देखो, पहले दो थे, अब आपको चार पढ़ने हैं। इसमें योजक चिन्ह आ जाए, एक तो मैंने अभी ट्रिक बताई थी आपको, रूपक अलंकार भी होता है, और यहाँ पे योजक चिन्ह आ गया ना, तो और इसको अगर समास विग्रह वो करवाएगा तो इसका हो जाएगा वेद और पुराण, तो और के लिए यहाँ पे योजक चिन्ह आता है। तो जब भी आपको योजक चिन्ह मिले तो आप द्वंद्व करेंगे, ठीक है। ये सोचो ये द्वंद्व करवा रहा है, जैसे माता पिता, माता और पिता, ठीक है। में क्या होता है, इसमें संख्या आती है, जैसे कि चौपाया, चार पायों का समूह, त्रिशूल, तीन शूलों का समूह, तो ये द्विगु होता है। बहुव्रीहि में सारे भगवान के नाम आते हैं, कोई तीसरा अर्थ आ जाता है, ठीक है। अच्छे से आपको पढ़ लेने हैं, सब कुछ मैं करवा चुकी हूँ। ये समास पढ़ने हैं, द्विगु, द्वंद्व, बहुव्रीहि और कर्मधारय। कर्मधारय और बहुव्रीहि एक जैसे ही लगते हैं, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको चूज करना है। तो आपको ग्रामर के टॉपिक पढ़ लेने हैं, ठीक है, बहुत अच्छे से मैंने करवाए हैं। बाकी के स्टार्टिंग जो टेन क्वेश्चन आएंगे वो आपको रचनाएं व्याख्या करने से कवर हो जाएंगे, ठीक है। शिकारी का बाण हिरन को लगा, तो रेखांकित का पर्यायवाची यहाँ पर कौन सा होगा? रेखांकित का मतलब जो अंडर है, तो बाण का जो पर्यायवाची होता है वो शर होता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ऐसे भी पूछ लेता है। पर्यायवाची विलोम शब्द आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो तो इसलिए आप कर लेंगे। के लिए आपको टेबल याद होनी चाहिए, अभी आपको मैं बताऊंगी। ते युष्मद शब्द का किस विभक्ति और वचन का रूप है, ठीक है। ते इसने पूछा है तो कौन सी विभक्ति होगी इसमें? षष्ठी विभक्ति होगी और एक वचन होगा। कैसे आप पहचानेंगे कौन सी टेबल आपको याद करनी है, चलिए देख लेते हैं। ये टेबल आपको लर्न करनी है। इस बात का मतलब होता है तुम, तो यहाँ उसने पूछा ते, अब देखो इसमें ते कहाँ मिल रहा है, देखो ये रहा ते, ते हो या तब हो बात एक ही है, तो ये षष्ठी विभक्ति हो गई। और वचन कौन सा आ रहा है स्टार्टिंग की फर्स्ट लाइन में, देखो एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तो फर्स्ट लाइन में आ रहा है एक वचन में, तो ऐसे आपको पता करना है। तो ते क्या हो गया, षष्ठी विभक्ति होगी, वचन एक वचन हो गया, ठीक है। इस मत पूछा जाए तो बहुवचन हो जाएगा और पंचमी विभक्ति हो जाएगी। ऐसे आपको ये टेबल याद कर लेना है, क्लियर। और ये आपके सिलेबस में है। तद स्त्रीलिंग में पूछेगा, ठीक है, वो मेंशन कर देगा किसमें आपको बताना है। तो ऐसे आपको विभक्ति और वचन पता करने होते हैं और इधर से आपको ये वाले कर लेने हैं, ठीक है, और ये पुल्लिंग में, ठीक है। ये चार टेबल आप याद कर लीजिएगा, इसमें से एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा, एक जैसे सारे होते हैं, ठीक है। अब देखो दोनों में आ रहा है तो बहुवचन ही होगा, विभक्ति ऑप्शन में तो चतुर्थी मिलेगी या पंचमी मिलेगी, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको चूज कर लेना, क्लियर। तो ये आप लर्न कर लीजिएगा। ये ग्रामर के टॉपिक है, आपको अच्छे से पढ़ लेना है। जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य हो, अन्य आश्रित हो, ठीक है, दूसरे पे डिपेंड होता है, तो वो होता है मिश्र वाक्य, ठीक है, जिसे आप कॉम्प्लेक्स पढ़ते हैं इंग्लिश में, वैसे ही जैसे कंपाउंड कॉम्प्लेक्स सिंपल पढ़ते हैं वैसे हिंदी में होता है, ठीक है। ये हो गया हमारा सिंपल सेंटेंस, ये हो गया कंपाउंड, ये हो गया मिश्र। जो वाक्य दूसरे पे डिपेंड हो, जैसे कि यदि तुम पढ़ोगे तो पास हो जाओगे, पढ़ोगे तभी तो पास हो जाओगे, तो दूसरे पे डिपेंड हुआ ना ये टेंस, तो ये हो गया मिश्र वाला वाक्य, ठीक है, आश्रित, समझ गए। अब ये देखो, मैंने ये पुस्तक लिखी है, तो इसका कर्म वाच्य मतलब जैसे इंग्लिश में आपको एक्टिव पैसिव करवाती हूँ, ठीक है, वही चीज़ है ये। तो देखो इसका क्या हो जाएगा, मेरे द्वारा ये पुस्तक लिखी गई, ठीक है, मेरे द्वारा, तो कर्म हो गया ना, मेरे द्वारा लिखी गई, तो इसलिए आप कर लेंगे एक्टिव से पैसिव फॉर्म वन क्या है इसका।
तो इसलिए आपको ये आ जाएगा, एक्टिव से पैसिव फॉर्म बनाना है। तो टॉपिक आपको चैनल पे मिल जाएंगे, प्लेस पर जाके आप कर लीजिएगा, तो ये टेन मार्क्स आपके सिक्योर हो जाएंगे। बाकी टेन मार्क्स मैं आपको करवा ही चुकी हूँ, ठीक है। रचनाओं से, जीवन परिचय से, व्याख्या से याद कर लीजिएगा। अचानक वर्षा होने लगी, तो इसमें पूछ रहा है रेखांकित पद का परिचय क्या है, तो अचानक में आपको बताना है क्या चीज़ है, कालवाचक तो नहीं है, स्थान आ रहा है क्या, परमाणु क्वांटिटी भी नहीं आ रही है, रीतिवाचक हो गया, क्रिया विशेषण, ठीक है, होने लगी, तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा। ये सब कुछ करवा दिया मैंने, प्लीज़ कर लीजिएगा, ठीक है। समास, अलंकार, रस, वही क्वेश्चन इससे पुटअप किए जाएंगे, तो आपके ट्वेंटी मार्क्स पूरे सिक्योर हो जाएंगे। ओ एम आर सीट कैसे फिल की जाती है ये भी मैंने अलग से वीडियो इसका बना रखा है, प्लीज़ देख लीजिएगा कैसे आपको फिल करना है, ओके। तो जो बच्चे परेशान है कि हाफ ईयरली एग्जाम आने पेपर प्रोवाइड करवा दीजिए, तो सेम ऐसा ही पेपर मिलेगा, कुछ भी टेंशन नहीं लेनी। स्टार्ट स्टार्टिंग के चार चैप्टर पढ़ लेने, मित्रता वाला, ममता वाला, भारतीय संस्कृति और अजंता, चार पढ़ लीजिएगा। सभी मैंने ट्रिक बता रखी है। मित्र आ जाए तो वो मित्रता हो, ममता आ जाए, पिता की बात हो, बेटी की बात है तो चैप्टर ममता है, ठीक है। संस्कृति की बात होंगी तो भारतीय संस्कृति है। अजंता में गुफा है, भगवान बुद्ध का नाम, ये आ जाए तो वो चैप्टर अजंता है, जिसके लेखक कौन है, भगवत शरण उपाध्याय। मित्रता के कौन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ममता के हैं जयशंकर प्रसाद। और जो भारतीय संस्कृति चैप्टर उसके हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो ये आप चार याद कर लीजिएगा। दो नंबर में आपको संदर्भ लिखना है, दो नंबर का आपको रेखांकित अंश का आंसर देना है, और दो नंबर का क्वेश्चन वो इसी में से पूछ लेगा जो आप इजीली दे लेंगे। भी आपको टेंशन नहीं लेनी, कोई भी पेपर हो, चाहे वो हाफ ईयरली हो चाहे बोर्ड एग्जाम हो, सेम ऐसे पैटर्न आएगा, बिल्कुल भी स्ट्रेस मत लिया करो, ओके। कोई भी डाउट हो तो आप पूछ लिया करो। अब यहाँ पे देखो मित्र आ गया तो आप इजीली पहचान लेंगे चैप्टर कौन सा है, मित्रता, जिसके लेखक हैं डॉक्टर आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है। संदर्भ आप कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक गद्य खंड के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। क्लियर। ऐसे ही आपको सभी का संदर्भ लिखना है, बस चैप्टर नेम और लेखक नेम बदल जाएगा। मित्र मित्रता आ जाए तो मैंने आपको बता दिया चैप्टर कौन सा है, मित्रता। रेखांकित में क्या करना होता है, जो ये अंडरलाइन होती है बस वही आपको लिखना है। लेखक कहना चाहता है कि समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे को आकर्षित होते हैं, ठीक है। ऐसे आपको थोड़ा डिफाइन करना हो तो आप लिख देंगे, अभी आपको दिखा दूंगी कैसे आप लिखेंगे। तीसरा, व्यक्ति एक दूसरे की ओर क्या देखकर आकर्षित होते हैं, तो ईजिली आप पढ़ लेंगे। देखो थर्ड का आंसर देखो ईजिली आपको मिल गया, समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं, तो तीसरा क्वेश्चन आपको ईजिली मिल जाएगा। संदर्भ की मैंने आपको ट्रिक बताई रखी है, ठीक है। रेखांकित आपको यहाँ से मिल ही जाएगा, तो सिक्स मार्क्स आपके हंड्रेड परसेंट ये सिक्योर हो जाएंगे, ठीक है। जितना बता रहे बस उतना करते जाओ। स्टार्टिंग के आप चार चैप्टर पढ़ लीजिएगा। अब ये देखो चॉइस में मिला है, चॉइस में मैंने आपको ट्रिक बताई है जिसमें नैतिक वर्ड आ जाए, ठीक है, समाज की बातें हो, संस्कृति की बातें हो, तो वो चैप्टर भारतीय संस्कृति है, इसके लिए लेखक हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ओके। तो वही क्वेश्चन इसमें भी देखो पुटअप किए जाएंगे आपसे, चॉइस है, आपको जो अच्छा लगे आपको हंड्रेड परसेंट आपका बोर्ड एग्जाम में फंस जाएगा। संदर्भ वही लिख देंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक गद्य खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, ओके। रेखांकित जो ये अंडरलाइन है वही आपको लिख देना है, जो जो ये अंडरलाइन यहाँ पे दी गई है, ओके।
थर्ड क्वेश्चन देखो, लेखक ने गद्यांश में क्या संदेश देना चाहा? तो वही, हमें अपने जीवन में सत्य और अहिंसा का आचरण अपनाना चाहिए, यही इसमें संदेश दे रहे हैं, ठीक है। ये कौन? राजेंद्र प्रसाद जी। तो क्लियर, अब आपका डाउट नहीं रहना चाहिए। इसमें तीन ही क्वेश्चन आपसे पुटअप किए जाएंगे गद्य में, ठीक है। संदर्भ आपको बता ही दिया, रेखांकित, तीसरा आपको इसी में से मिल जाएगा। ओके, अब इधर देखो, काव्य में आपको स्टार्टिंग के चार चैप्टर पढ़ने हैं। सूरदास जी की व्याख्या बहुत अच्छे से मैंने करवाई है, तुलसीदास की, ठीक है, बिहारी जी की और रसखान की। बस ये चार आप पढ़ लीजिएगा। बोर्ड एग्जाम में 200% गारंटी, चार में से आपको एक व्याख्या जरूर मिलेगी। कभी-कभी तो दोनों ही मिल जाती हैं, ठीक है। एक तो आपको स्टार्टिंग का चैप्टर दिया जाता है, एक लास्ट में से, तो आप लास्ट वाला छोड़ दीजिएगा, ठीक है। सूरदास की ट्रिक है, सूर आपको लिखा हुआ मिलेगा। तुलसी में क्या है, रघुवीर, लखन, ठीक है, आपको ऐसे ही मिलेगा, सीता, जानकी, ये चीज़ मिल जाती है। रसखान में रसखान आपको वर्ड मिलेगा। और बिहारी जी के में बस बिहारी जी की ट्रिक है कि टू लाइंस का इनका दोहा है, बस दो लाइन का ये दोहा लिखते हैं, ठीक है। तो दो लाइन का अगर दोहा मिले तो वो हंड्रेड परसेंट बिहारी जी का है। तो ये मैं आपको ट्रिक करवा चुकी हूँ, यहाँ पे आपको रिवीजन करवा रही हूँ। ओके, अब यहाँ पे देखो, पुरते निकसी रघुवीर वधु, रघुवीर वधु आ गया, रघुवीर वर्ड मिल गया ना, तो ईजिली आप पहचान लेंगे कौन सा है, तुलसीदास जी का है। तो जिसमें सीता जी की बात हो रही हो तो वो होता है वन पथ पर। इनके दो पार्ट हैं, लखन की बातें होंगी तो उसमें आपको धनुष भंग लिखना है, जिसमें सीता जी की बातें हो रही हो तो आपको शीर्षक वन पथ पर लिखना है। इसके दो पार्ट हैं, है ना। तो इसका आप संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश, उसमें गद्यांश लिखते हैं, इसमें पद्यांश। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक काव्यखंड के तुलसीदास द्वारा रचित किससे लिया गया, वन पथ पर से लिया गया है। तो समझ गए, अगर जिसमें जानकी की बातें हो रही हैं, सीता जी की बातें हो रही हैं, तो वो वन की कहानी है, तो आप उसमें वन पथ पर लिखेंगे, ठीक है। जिसमें लखन राम की बात हो रही है तो उसमें आएगा धनुष भंग, मतलब धनुष तोड़ने की बात हो रही हो, ठीक है। तो दो पार्ट हैं, संदर्भ वही रहेगा, बस आपको चेंज कर देना है, या तो धनुष भंग लिखना है, बस आपको चेंज करना है, ठीक है, जो भी पैसेज है उसके अकॉर्डिंग। समझ गए। अब इसके क्वेश्चन देख लेते हैं। संदर्भ मैंने आपको बता ही दिया, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक काव्यखंड के तुलसीदास द्वारा रचित वन पथ पर से लिया गया है। पुर से कौन निकली, तो अभी मैंने बताया रघुवीर वधु, रघुवीर वधु मतलब रघुवीर जी की पत्नी कौन है, सीता जी। तो आप लिखेंगे पुर से कौन निकली, सीता जी, मतलब वो महल छोड़ के कहाँ गई थी, वन में गई थी, है ना। मार्ग में दो पग रखते ही क्या हुआ था, माथे पर क्या आ गई थी, पसीने की बूंदें आ गई थी, ठीक है, कनी जल की। सूख गई मधुराधर, और जो कोमल ओठ थे वो सीता जी के सूख गए थे, ठीक है। जब वो महल से निकली थी वन की ओर, तब उनके साथ ये हुआ था। क्लियर, ये मैंने बहुत अच्छे से करवाया, आप कर लीजिएगा।
तो आप समझ गए आपको हाफ ईयरली बोर्ड एग्जाम के लिए क्या क्या पढ़ना है, फोर फोर चैप्टर आपको पढ़ने हैं। ओके, अभी आपको जीवन परिचय भी बताऊंगी। ये लास्ट के चैप्टर आप स्किप कर दीजिएगा, बिल्कुल भी करने की जरूरत नहीं है, बस आपको चार ही चैप्टर पढ़ने हैं, सूर, तुलसी, बिहारी, रसखान। ठीक है, हंड्रेड परसेंट फंस जाएगा। देख लेते हैं संस्कृत। संस्कृत में क्या करना है, एक तो आपको चैप्टर में से व्याख्या मिलेगी, एक आपको श्लोक में से मिलेगी। ठीक है, एक श्लोक आपको लिखने को भी आएगा, अभी बताऊंगी। अब देखो आपको संस्कृत में दो ही चैप्टर की व्याख्या पढ़नी है, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया मैंने हिंदी में एक एक वर्ड। अगर आपको संस्कृत से डर लगता है तो प्लीज़ आप प्लेस पर आके देख लीजिएगा, आपको एक एक वर्ड क्लियर हो जाएगा। तो आपको दो ही चैप्टर पढ़ने हैं संस्कृत में, वाराणसी और एक भारतीय संस्कृति, बस ये दो चैप्टर आपको पढ़ने हैं व्याख्या के लिए। और श्लोक में जो पूछे आते हैं वो अभी आपको बताऊंगी कौन कौन से चैप्टर आपको श्लोक पढ़ने हैं। ठीक है, अब यह है ऐसा नगरी, मतलब यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। तो ये कौन सी नगरी की बात हो रही है, वाराणसी की। तो आप संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड के, गद्य में आप लिखेंगे गद्य खंड, काव्य में काव्य खंड, यहाँ पे आप लिखेंगे संस्कृत खंड के वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। ओके, इसमें कोई भी आपको लेखक वगैरह नहीं लिखना होता है। अगर वो चैप्टर देगा भारतीय संस्कृति तो आप यहाँ पे लिख देंगे भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया। तो ये हो गया संदर्भ क्लियर, टू मार्क्स का। थ्री मार्क्स में आपको क्या करना है, प्लेस पे आके ये पूरे पूरे चैप्टर आपको देख लेने हैं। अब यहाँ पे मैं आपको इतना एक्सप्लेन कर रही हूँ और डिटेल में आप पूरा चैप्टर इसका करेंगे। ठीक है, आपको पूरा चैप्टर करना है। ठीक है, दोनों ही चैप्टर पूरे करना है बस। यह नगरी भारतीय संस्कृति, चा मतलब और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल, अस्थि मतलब है। ओके, यहीं से संस्कृत का व्याकरण और संस्कृति का प्रकाश, आलोक मतलब प्रकाश, सर्वत्र मतलब सब जगह फैला है। ठीक है, मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया और इसके ज्ञान से वो इतने प्रभावित हुए, कौन, दारा शिकोह। उन्होंने क्या किया, उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करा दिया। पारसी यहाँ पे संस्कृत में, हिंदी में बोलते हैं फारसी भाषा में करा दिया। ठीक है, चॉइस में देखो ये वाला चैप्टर मिला है तो बिल्कुल भी पढ़ने की जरूरत नहीं, बस आपको दो ही चैप्टर पढ़ने हैं, एक वाराणसी एक भारतीय संस्कृति। ओके, अगर आपको मेरी बात पे ट्रस्ट नहीं हो रहा तो आप लास्ट के पेपर देख लीजिएगा, प्रूफ के साथ मैंने दिखाए थे। ओके, अब यहाँ पे देखो, अब ये श्लोक में से आपसे पूछे जाएंगे। एक तो चैप्टर में से मैंने आपको दो बता दिए, श्लोक में आपको क्या क्या पढ़ना है। इस श्लोक में आप प्लेलिस्ट पे जाएंगे, एक ही वीडियो में ना मेन मेन सारे श्लोक करवा दिए। एक तो देखो ये वाला प्रबुद्धो ग्रामीण का पढ़ना है, ठीक है, ये अन्योक्ति विलास में से है। एक आपको पढ़ना है जीवन सूत्राणी के श्लोक पढ़ लीजिएगा, ठीक है। एक आपको पढ़ना है वीर केन पूजते, ठीक है, इस वाले चैप्टर के मेन मेन मैंने सारे करवा दिए, एक ही वीडियो में आपको मिल जाएंगे, बस ये देख लीजिएगा। और हंड्रेड परसेंट आपको दोनों ही बोर्ड एग्जाम में मिल जाएंगे, जो इजी लगे वो कर लीजिएगा। इसका संदर्भ आप कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत खंड के प्रबुद्धो ग्रामीण नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। यहाँ पे आप लिखेंगे प्रस्तुत श्लोक, तो संदर्भ मैंने आपको अच्छे से लिखना बता दिया, टू मार्क्स आप इसके सिक्योर कर लीजिएगा, ठीक है। गद्य में, काव्य में, संस्कृत में दो जगह आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, दो जगह वहाँ पे, तो चार जगह आपके, मतलब दो दो नंबर के आठ नंबर के तो आपके संदर्भ से ही कंफर्म हो जाते हैं। इसका अगर आप लिखेंगे तो सेम वही लैंग्वेज प्रसिद्ध श्लोक हमारे पाठ्य पुस्तक संस्कृत खंड के अनुयुक्त विलास नामक पाठ से लिया गया, ये भी मैंने करवा दिया है, ठीक है। आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हैं। जीवन सूत्राणी, वीर केन पूजिते, प्रबुद्धो ग्रामीण और भारतीय संस्कृति वाराणसी में एक एक श्लोक है, वो उतना कर लीजिएगा, सफिशियंट है, ठीक है। एक ही वीडियो आपको ये मिल जाएंगे तो देख लीजिएगा। काव्य में क्या करना, आपके जिले में जो भी खंड काव्य चल रहा है उसका आप सर्ग बिल्कुल मत करना, बस आपको क्या करना है उसका करेक्टर कर लीजिएगा। जैसे कि मैंने मुक्तिदूत का करवा दिया तो मुक्तिदूत का करेक्टर आपको कर लेना गांधी जी का, हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा। यहाँ पे उद्देश्य दिए बट एग्जाम में आपको सर्ग मिलेगा और साथ में करेक्टर लिखने को मिलता है, ठीक है। तो जो भी आपका खंड काव्य आपके जिले में चल रहा हो वो आप कर लीजिएगा करेक्टर, सर्ग आप स्किप कर दीजिएगा, सर्ग आपको सारे याद करने पड़ेंगे, इसलिए इसमें आपको गांधी जी का करना है जो कि अपलोड है, कर लीजिएगा, ठीक है। ये देखो बहुत सारे हैं, यहाँ पे देखो एक करेक्टर ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको करेक्टर करना है जो भी खंड काव्य आपके जिले में चल रहा हो, क्लियर। अब आते हैं जीवन परिचय पे। इसमें आपको स्टार्टिंग के तीन पढ़ने गद्य में, कौन कौन से, जयशंकर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद शुक्ल, ये तीन कर लीजिएगा, 200% गारंटी है आपको बोर्ड एग्जाम में मिल जाएगा। दो नंबर में रचनाएं आती हैं, तीन नंबर में आपको डिटेल में लिखना होता है, बहुत ईजी लैंग्वेज में मैंने करवाया है, तो ये तीन आपको कर लेने हैं, चाहे आपका हाफ ईयरली एग्जाम हो, चाहे आपका बोर्ड एग्जाम हो, चाहे आपका प्री बोर्ड हो, ठीक है, आपको मिल जाएगा, तो कर लीजिएगा। इसमें आपको रचनाएं दो करनी है, बट मैंने जो रचनाएं आपको पूरी लिखवाई आपको पूरी याद करनी है, क्योंकि ना आपके एमसीक्यूज भी उससे कवर होते हैं, तो सारी रचनाएं आपको कंप्लीट करनी है। काव्य में आपको कौन कौन से पढ़ने हैं, तुलसीदास, बिहारी और सूरदास, ये तीन पढ़ लीजिएगा, ठीक है, तीनों ही अपलोडेड चैनल पे मिल जाएंगे। ये तीन आपको काव्य में पढ़ने हैं, 200% इसकी भी गारंटी है, 100% आपको मिल जाएगा, ठीक है। पेपर ऐसे ही बनता है, स्टार्टिंग में से लास्ट में से। इसके बाद आपको एक श्लोक लिखना है अलग से, जो पेपर में आता है वो आपको नहीं लिखना होता है, मतलब दो इसमें जो मिलते हैं ना व्याख्या में, वो आपको नहीं लिखने हैं। तो उसके अलावा आप तीन श्लोक कर लीजिएगा, बंधनम मरणम वाला बहुत सिंपल है, वो कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आपको तीन याद ना हो तो आप दो ही कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसा बहुत ही रेयर होता है कि अपना दोनों श्लोक याद किए दोनों पेपर में आ जाए, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। पत्र तो बहुत सिंपल है आपका, इसके लिए आपको लिखना होता है इसलिए आप लिख ही लेंगे, है ना। अब ये देखो, अगर आप वाराणसी वाला चैप्टर, भारतीय संस्कृति वाला चैप्टर ये पढ़ लेंगे, इस श्लोक की हिंदी कर लेंगे तो आपको ये हंड्रेड परसेंट आ जाएंगे। अब ये देखो कितना सिंपल है, हमारी संस्कृति का नियम क्या है, अगर आप संस्कृति वाला चैप्टर करेंगे या तो आपको ईजिली याद हो जाएगा, उसमें आपको लिख देना है। श्वेत केतु कौन थे, तो यहाँ पे आपको लिखना है, ये आरुणि के पुत्र थे ना, तो आपको लिखना संस्कृत में आरुणि, ठीक है। बहुत सिंपल है, दो के ही पूछे जाते हैं। अब ये कुएं वाला है, कुएं का दुख क्या है, तो ये अनुयुक्त विलास वाले चैप्टर के जब श्लोक याद करेंगे तो ईजिली आपको याद हो जाएगा। तो बस इसके लिए आपको क्या करना है, व्याख्या पढ़ लेनी, आपको ईजिली आ जाएगा। और वैसे सेपरेट मेन मेन मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रखे हैं चैप्टर वाइज, वो आप देख लीजिएगा, ओके।
निबंध में आपको यही टॉपिक पढ़ लेने हैं, ठीक है। बेरोजगारी हो गया, पर्यावरण, जनसंख्या, अनुशासन, देश प्रेम, इन्हीं में से हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा। तो मैंने पूरा अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया। अब भी कोई डाउट हो तो प्लीज़ पूछ लीजिएगा, इतना कर लीजिएगा सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी आपके आ जाए। भी आपको डरना नहीं है, जितना मैं बता रही हूँ उतना करते जाओ, ठीक है। I hope आपके सारे डाउट दूर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.